प्रिय विद्यार्थियों, ये कक्षा आठवीं गणित की प्रश्नावली 2.4 का तीसरा सवाल है। दो अंकों वाली दी गई एक संख्या के अंकों का योग नौ है। इस संख्या के अंकों के स्थान बदलने पर या बदलकर प्राप्त संख्या दी गई संख्या से 27 अधिक है। दी गई संख्या ज्ञात कीजिए। ये सवाल को मैंने थोड़ा व्यवस्थित कर दिया ताकि समझने में आसानी रहे। अब हम पहले देखें कि दो अंक कौन कौन से हैं। मान लिया कि इक्यासी एक दो अंकों की संख्या है, तो इसको किस प्रकार से लिखेंगे? एक जो है इकाई का अंक है और आठ दहाई का अंक है। तो जो दहाई का अंक रहता है उसमें दस का गुणा करते हैं और जो इकाई का अंक रहता है उसमें एक का गुणा करते हैं। तो इस प्रकार ये अस्सी और एक इक्यासी हो जाती है। तो यहाँ पर इकाई का अंक जो है वो एक है और दहाई का अंक जो है वो आठ है। तो मान लिया, माना इकाई का अंक वाई है, इकाई का अंक मान लिया अपनों ने वाई और दहाई का अंक एक्स मान लिया, दहाई का अंक एक्स मान लिया। अब संख्या क्या हो जाएगी? देखो, इकाई का अंक जो है यहाँ पर है, ये अपना वाई माना है, और दहाई का अंक क्या माना है? एक्स, तो ये एक्स माना है, ये वाई है। तो इस प्रकार ये हो जाएगा, आठ को एक्स माना है तो एक्स गुणित दस धन ये एक को वाई माना तो ये वाई गुणित एक, तो संख्या अपनी हो गई दस का एक्स में गुणा करा तो दस एक्स और वाई का एक में गुणा करा तो वाई, तो ये दस एक्स धन वाई संख्या हो गई। तो संख्या क्या हो गई? संख्या हो गई अपनी दस एक्स धन वाई, जिसमें एक्स जो है, ये एक्स जो है वो दहाई का अंक है, दस का गुणा करा, वाई जो है इकाई का अंक है तो इसमें एक का गुणा करा तो वाई आ गया। अब यह संख्या आ गई। सबसे पहला भाग करें, दो अंकों वाली दी गई संख्या के अंकों का योग नौ है, अंक है एक्स और वाई तो उनका योग नौ है, तो ये लिखा अपनों ने एक्स धन वाई बराबर नौ, ये अपना पहला समीकरण आ गया। अब दूसरा, इस संख्या के अंकों के स्थान बदलने पर प्राप्त संख्या, तो अंक जो है ये संख्या अपनी ये आई है जो अंक माने उसके हिसाब से, पर अब ये बोल रहा है कि इनके अंकों के स्थान को बदल दो, मतलब जो दहाई का अंक है वो इकाई का अंक हो जाएगा और इकाई का अंक दहाई का अंक हो जाएगा। तो यहाँ लिखा अपनों ने बदलने पर या अंक बदलने पर, अंकों के स्थान बदलने पर, अंकों के स्थान बदलने पर प्राप्त संख्या, अभी यहाँ दस एक्स धन वाई है, ये हो जाएगा दस वाई धन एक्स। ये अंकों को बदलने पर प्राप्त संख्या हो गई। अब क्या बोल रहा है, इस प्र, इस संख्या के अंकों के स्थान बदलकर प्राप्त संख्या दी गई संख्या से सत्ताईस अधिक है। तो ये जो प्राप्त संख्या है, अंकों के स्थान को बदलने पर प्राप्त संख्या आ गई है, ये दी गई संख्या से सत्ताईस अधिक है। दी गई संख्या है दस एक्स धन वाई, तो ये लिखा मैंने मैंने दस एक्स धन वाई, इससे कितना अधिक है, सत्ताईस अधिक है, तो ये सत्ताईस लिख दिया, धन सत्ताईस। अब देखो फिर से, इस संख्या को संख्या के अंकों के स्थान बदलकर प्राप्त संख्या मतलब दस वाई धन एक्स, दी गई संख्या मतलब दस एक्स धन वाई से सत्ताईस अधिक है, तो ये सत्ताईस जोड़ दिया अपनों ने। अब इसको हल कर लेते हैं। ये आ गया दस वाई धन एक्स बराबर दस एक्स धन वाई धन सत्ताईस। अब और एक्स और वाई को सब इधर ले आते हैं, ये हो गया दस वाई। अब ये वाई को इधर लाया तो ये धन का है तो ये ऋण का हो गया, धन, ये धन का एक्स, ये दस एक्स धन का है तो इधर आके ऋण का हो गया, ऋण दस एक्स बराबर सत्ताईस। तो घटाओ, दस वाई में से एक वाई गए तो नौ वाई, और एक्स में से दस एक्स घटाना है तो दस में से एक घटाए तो नौ, बड़े अंक का चिन्ह ऋण नौ एक्स बराबर हो गया सत्ताईस। अब अपना ये समीकरण हो गया नौ वाई ऋण नौ एक्स बराबर सत्ताईस। अब सभी में नौ का भाग दे दो, ये हो गया नौ से नौ कट जाएगा, नौ से नौ कट जाएगा, और नौ तीरी क्या हो गया सत्ताईस। समीकरण बन गया अपना वाई ऋण एक्स बराबर तीन। ये आ गया अपना दूसरा समीकरण। पर इसको और जमा लेते हैं, इसमें एक्स पहले है वाई बाद में है, तो एक्स को पहले लिख देते हैं। तो ये एक्स ऋण का है तो ऋण एक्स, और वाई का चिन्ह नहीं है मतलब धन का है, तो ऋण एक्स धन वाई बराबर ये तीन अपना दूसरा समीकरण आ गया। इन दो समीकरणों को हल करके अब अपन निकालेंगे एक्स और वाई के मान और संख्या। अब अपने पास ये समीकरण आ गए दो। पहला समीकरण है एक्स धन वाई बराबर नौ, तो एक्स धन वाई बराबर नौ लिखा, और दूसरा समीकरण है अपने पास ऋण एक्स धन वाई बराबर तीन, तो ऋण एक्स धन वाई बराबर तीन, ये दूसरा समीकरण है। इनको हल करते हैं तो जोड़ने पे एक से एक से कट जाएंगे, वाई वाई हो गए दो वाई बराबर नौ और तीन बारह, तो वाई बराबर हो गया बारह बटे दो, दो एकम दो, दो छः बारह, तो वाई बराबर आ गया छः। अब ये वाई का मान समीकरण एक में रखें तो एक्स धन वाई है तो वाई बराबर छः है, तो एक्स धन छः बराबर नौ, ये हो गया एक्स बराबर नौ, और ये धन के छः उधर गए तो ऋण के छः हो गए, तो नौ में से छः गए तो तीन, तो यहाँ पर आ गया एक्स बराबर तीन। जो संख्या अपनों ने मानी थी प्रारंभिक संख्या वो थी अपनी दस एक्स धन वाई, इसमें मान रखें तो दस गुणित एक्स का मान है तीन धन वाई का मान है छः, तो दस तिया तीस धन छः, ये हो गई छत्तीस। और जो अंक का स्थान बदला वो है संख्या दस वाई धन एक्स, तो ये हो गई दस, वाई का मान है छः, एक्स का मान है तीन, दस छः साठ और तीन तिरसठ। अब इसको चेक कर लें कि संख्या सही है कि नहीं। तो देखो दोनों अंक जो है उनके संख्या के अंकों का योग कितना है, नौ है, तीन और छः नौ, और इसके भी छः और तीन नौ होंगे। अब अंकों के स्थान को बदलने पर प्राप्त संख्या, प्राप्त संख्या है तिरसठ, वो क्या है, दी गई संख्या से सत्ताईस अधिक है। दी गई संख्या ये है, इसमें सत्ताईस जोड़ के देखें तिरसठ आना चाहिए, तो छः और सात तेरह का तीन हाथ का एक, चार और दो छः, तिरसठ, मतलब अपना सवाल सही है। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।